प्रथम तहलका न्यूज आपको बतादे की सीमफ लाइंग को घंटों जो है वो गोदाम के मालिक का इंतजार करना पड़ा व दाम की काघजाद पूरे ना मिलने पर को दाम फिलाल सीज कर दिया गया है आपको बतादे कि युद्णानगर में सीम फिलाइंग से बड़ी कारवाई किया और आपको सील कर दिया है आपको बता दे कि सी एम फ्लाइंग को इस दोरान घंटों तक जो है वो गोदाम के माली का इंतजार करना पड़ा और गोदाम की कागजात पूरे ना मिलने पर गोदाम को फिनाल सील कर दिया गया है शक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दे जो यमुना नगर से आ रही हैं आपको बता दे कि Siya form के प्रमुख दिनेश कुमार ने चापे मारी को लेकर जांकारी साजा की आपको बता दे कि चापे मारी में हजारों की ताद में जो है वो खाद के बैग बरामत किये गए हैं तो बड़ी खबर हम आपको बता दे जो यमुना नगर से आ रही जहां CM Flying ने बड़ी कारवाई की है और हजारों की तादाद में खाद के बैग बरामत कर अब गोदाम को सील कर दिया गया है आपको बता दे कि इस दोरां CM Flying को गंटों तक जो है वो गोदाम के माली का इंतजार करना पड़ा और गोदाम के कागजाद पूरे ना मिलने पर अब गोदाम को सील कर दिया गया है आपको बता दे कि छापे मारी को लेकर CM Flying के प्रमुक दिनेश कुमार ने जानकारी दिया और उन्हें क्या कुछ कहा सुनिए बी तक स्टाक रिजेक्टर नहीं पाया गया जब स्टाक रिजेक्टर बिल मिल जाएंगे किसकी किसान को बिल दिया गया है उसके आदार पर कारवाई की जाएगी इस समय डर्ट साब दोरा गोदाम को सील किया गया है